दिये हुए credential के साथ आपको login करना है जो हम आपको provide करेंगे जिसमें आपके पास होगा एक exam code, एक username होगा और एक होगा आपके पास password जो हम आपको provide करेंगे ये तीनो column आपको fill करने के बाद आपको login पे click करना है जैसी आप login पे click करते हैं then next page आपको center की details आजाएंगी आपके सामने and then वो आपको correct करनी है correct करके जैसी आप next page पे आते हैं आपके सामने candidates की details आजाएंगी जो center पे आने वाले हैं last corner में आपको एक barcode आपको icon दिखाई देगा उस icon पे click करके आपको barcode scan करना है scan करते ही candidate की information है वो फैच हो जाएंगी और वो सब आपको save करनी है then continue करेंगे और फिर आप manually भी entry कर सकते हैं roll number क्लिक डाल कर आप manually entry भी कर सकते हैं then same process रहेगा enrollment का and then save continue continue